आज हम देखेगे इंडियन आर्म फोर्सेज में एक्स्टेंसिवली यूज किये जाने वाली कार्स, SUV और हैवी कॉमबैट वाइकल्स को इन वाइकल्स की स्पेशलिटी, स्पेसिफिकेशन्स एंड डूटीज को भी हम आज की वीडियो में कवर करेगे सबसे पहले बात करते हैं महिंद्रा माक्समेन की, ये गाड़ी कोई हैवी वेपन का सामना नहीं कर सकती पर हैवी बुलेट फायर और ग्रनेट्स का सामना अराम से कर सकती है ये उपर खाबर रास्तों पर अराम से चल सकती है, इसकी मैक्सिमम स्पीड 120 किलोमीटर पर आर है, इसमें 2.6 लीटर का इंजन है विद 2609 सीसी, इसकी सिटिंग कपैस्टी की बात करे तो ये 6 सीटर वीकल है, इसे 26 ग्यारा के मॉमबई टेरोरिस्ट अटेक के बाद बनाया इसकी का प्रोडक्शन डिसकॉंटिन्यू किया गया, तब टाटा सफारी स्टॉर्म एक पॉफेक्ट रिप्लेस्मेंट के तौर पर सामने आई थी, इस गाड़ी को इंडियन आर्म्ट फोसेस की रिक्वाइर्मेंट के अकॉर्डिंग डिजाइन किया गया है, इस गाड़ी सिटिंग कपैस्टी की बात करें, तो ये सेवन सिटर विकल है, पर इस कार का हैवी बॉडी वेट होने की वज़े से इसका इस्तमाल बंद किया गया था, और आज इसे ऑफिसर्स की ट्रांस्पोर्टेशन पॉपर्स के लिए यूस किया जा रहा है, नेक्स्ट टोयोटा पैट्रोलिंग के लिए किया जाता है, इसका माइलेज 14 किलोमिटर पर लिटर है, और इस मैक्सिमम स्पीड इस 176 किलोमिटर पर आर, अगर सिटिंग कपैस्टी की बात करें, तो ये सेवन सिटर विकल है, इस कार में हैवी वेपन्स कैरी करने की केपिबिल्टी भी है, इस गाड़ी की खासियत ये है कि इसका इस्तमाल किसी भी tough conditions में किया जा सकता है, smooth road हो या फिर off road, रेनो, शर्पा बहुत अराम से ऐसे रास्तों में चलाई जा सकती है, इस SUV को एक पैट्रोलिंग वाइकल की तरह भी इस्तमाल किया जा सकता है, क्योंकि ये जादा लंबे सम पर लीटर है और इसकी maximum speed 120 km पर आर है, अगर sitting capacity की बात करें तो ये 425 sitter vehicle है, next बात करते हैं Maruti Suzuki Gypsy, ये एक light utility vehicle है, जिसके कारण इस vehicle को mountains और terrains जैसे region में इस्तमाल करना काफी असान हो जाता है, ये Indian Armed Forces का all-time favorite vehicle है, इस गाड़ी में soft top का option दिया गया है, जिसके कारण इसे हम recoil gun carrier के तोर पर यूज कर सकते है, it is powered by a 4-liter diesel engine with 1298 cc, इसका mileage 14.8 km पर लीटर है और इसकी maximum speed 120 km पर आर है, अगर sitting capacity की बात करें तो ये 8-seater vehicle है, तिलाल Maruti Suzuki Gypsy का production बंद किया गया है, ये गाड़ी exclusively army के लिए बनाई गई है, इसके बाद आता है Tata Zenon, Indian Armed Forces के लिए Maruti Gypsy favorite vehicle रही है, पर Gypsy के काफी features पुराने हो गए है, twin cabin variant के साथ ये vehicle 1030 kg तक cargo भी carry कर सकती है, it is powered by a 3-liter diesel engine with 2179 cc, इसकी mileage 13.4 km पर लीटर है और इसकी maximum speed 151 km पर आर है, अगर sitting capacity की बात करें तो ये 5-seater vehicle है, Tata Zenon, VSF यानि Border Security Forces दोवारा extensively use की जाती है, और इस vehicle की versatility और advanced safety features की वज़े से इस गाड़ी को Indian Armed Forces दोवारा चूस किया गया है इसमें चारो तरफ ballistic shield install की गई है, जो इसे bulletproof बनाती है, इसका use urban warfare combats में किया जाता है और war zone में भी patrolling करने के लिए इस गाड़ी का इस्तमाल होता है, अगर sitting capacity की बात करें तो यह six-seater vehicle है नेक्स्ट है हिंदुस्तान ambassador, 1958 से लेकर 2014 तक इस गाड़ी की manufacturing हिंदुस्तान motors इंडिया के दवारा की जाती थी, हाला कि इस गाड़ी का production कुछ सालों से बंद कर दिया गया है, पर यह top ranking government officers दवारा इस्तमाल की जाती है अमबेजिटर का पेट्रोल और डीजल इंजन दोनों वेरियंट्स आते हैं, इस पावर्ड बाइए 1.8 पेट्रोल इंजन और टो लीटर डीजल इंजन विद 1760 CC, इसका माइलेज है 13.5 किलोमेटर पर लिटर और इसकी maximum speed है 129 किलोमेटर पर आर, अगर सिटिंग कपैस्ट्री की बात करें तो ये 5 सिटर वीकल है, नेक्स्ट है Mitsubishi Bajero, ये गाड़ी जैपनीज कमपनी दवारा प्रोड्यूस की गई है, इसकी maximum speed है 190 किलोमेटर पर आर, अगर सिटिंग कपैस्ट्री की बात करें तो ये 7 सिटर वीकल है, रगेट टेरेंज में पैट्रोलिंग करने में इसका इस्तमाल किया जाता है, नेक्स्ट है Tata Sumo, Tata Sumo काफी लो मेंटेनेंज वीकल है, इसका माइलेज है 14.6 किलोमेटर पर लीटर, और इसकी maximum speed है 125 किलोमेटर पर आर, अगर सिटिंग कपैस्ट्री की बात करें तो ये 7 सिटर वीकल है, Tata Sumo का इस्तमाल अभी डिसमिस किया गया है क्योंकि BS6 इंजन से इसको अपडेट नहीं किया गया है, इस काड़ी का यूज मिलिटरी ट्रांसपोर्ट और मेडिकल टीम द्वारा एम्बूलेंस के रूप में होता था, इसका माइलेज है 14 किलोमेटर पर लीटर, और इसकी maximum speed है 165 किलोमेटर पर आर, अगर सिटिंग कपैस्टी की बात करें तो ये 7 सिटर वीकल है, इसमें anti-theft alarm system भी है, और ये Indian Army के लिए perfect वीकल साबित होता है, इसके बाद Maruti Suzuki Sias, इसका माइलेज है 20 किलोमेटर पर लीटर और इसकी maximum speed है 190 किलोमेटर पर आर, अगर सिटिंग कपैस्टी की बात करें तो ये 5 सिटर वीकल है, इंडिया जियोग्राफिकली डाइवर्ज कंट्री है, जिसके कारण Indian Army को safe और reliable वीकल की ज़रूरत पड़ती है, इन वीकल्स के इलावा, महिंदरा बलेरो और टोयटा इनोवा जैसी कई और गाडिया है जिसका इस्तमाल Indian Armed Forces में officers के transportation purpose के लिए किया जाता है, अगर बात की जाए heavy combat वीकल्स की, तो महिंदरा Armored MEVA Stratton Plus, Viper by Shri Lakshmi Defense Solutions और महिंदरा MPV जैसे कई वीकल्स है जिसका इस्तमाल battlefield पर किया जाता है, अगर इस लिस्ट में आपको यॉर वीकल्स भी एड़ करना चाते हो, तो comment section में जरूर बताना, लाइक करें इस वीडियो को और अपने दोस्तों के साथ शियर करें, see you soon in the next video,